अब तक आपने अगर मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लिस सब्सक्राइब कर देजिए साइड में दिये हुए बल आइकन पर क्लिक करतीजिए ताकि आपको हर एक रेसिपी का नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी मिल जाए और अपने फ्रेंग्स एंड फैमिलीज भे मेरी रेसिपी के वीडियो शेयर करना भूदेगा नहीं तो आज की रेसिपी शुरू करता है जिसका नाम है उपवास के भजिया उपवास ना भजिया नाम सुनते ही मुँमे तो पानी आएगा लेकिन आपको उपवास करने का मज़ा भी आएगा तो आज हम बनाते हैं उपवास के भजिया जिससे हम बनाएंगे राजगीरा आटा से तो आईए बनाते हैं उपवास ने भजिया यहां हमें लिया है राजगीरा आटा, राजगीरा आटा लिया है मैंने 250 ग्राम, रड़ी में लिया है, अगर आपको चक्की पर पीसा हुआ अच्छा सा प्रेश राजगीरा आटा मिलेगा तो भी आप ले सकते हैं, उसके साथ लेना है बहुत सारा धनिया, कटा हुआ बारिक तो आये बनाते हैं पटा-फट से राजगीरा भजिया तो सबसे पहले हम बैटर बनाएंगे राजगीरा का सबसे पहले मैंने एक बरतन में राजगीरा का आटा निकाल लिया है और इसके अंदर अभी अध करेंगे हम धन्या और मिर्ची धन्या को अच्छे मैंने वाश कर लिया था उसके बाद मैंने कट कर लिया है और मिर्ची को बहुत ही अच्छे बारिक फाइनली चॉप कर लिया है उसके साथ एड़ करेंगे हम जीरा अधा चम्मत जितना जीरा एड़ करते हैं, नमक, स्वात के अनुसार अराउंड अधा चम्मत जितना, थोड़ा समय जदर डाल देती हूँ, और इस साथ ही में आड़ कर देंगे हम, दरदरा कुटा हुआ, मुमफली का दाना, सभी चीजों को हम मिक्स कर लेते हैं, और मिक्स करने के बाद, सिंपल पानी के साथ इसका बैटर बनाएंगे, और फ्रेंट्स ये इंस्टेंट बजिया हैं, तो अभी हम गैस के उपर, ऑईल को गरम करने के लिए भी रख देते हैं, और है अधिकरों से अच्छे से कहते हैं तो अच्छे से मिक्स करने के बाद, इसके अंदर अभी दिरे-दिरे करके पानी अट करएंगे, और पानी अट करते हुए, अच्छा सा गाडा सा बैटर बनाएंगे, जैसे हम बैसन के पकोड़े का बैटर बनाते हैं, वैसे ही, estásy करना है तो फ्रेंस मैंने अराउंड पॉना कब जितना पानी यूज किया है और इसे अच्छा से डाइडूट कर दिया है और इसका जो कंसिस्टंसी है वो भी बहुत सलरी नहीं रखना है खाले उतना ध्यान रखना है कि हम इसे हाथ से हैंडल कर सके हाथी से ही हम भजिया जैसे तो बस यह हमारा बैटल रडी हो गया है जैसे ही हमारा ऑइल गरम होता है इसके अंदर हम फ्रुट सल्ट एड करेंगे और इसे अच्छा से फुलने के बाद बजिया फ्राइड करेंगे तो फ्रिंस हमारा ऑइल जो है वो अच्छा से गरम हो गया है तो अभी इसके अ तो बस अभी हमें इसे ही छोड़ना है छोटे-छोटे भजिया तेल के अंदर प्राइ करेंगे थोड़ा सा इसे टर्ण करेंगे अलटते पलटते हुए अच्छे से गोडन ब्राउन होने तब इसे प्राइ करेंगे अच्छे से गोडन ब्राउन होने तक हमें इसे फ्राइ करना है और फ्राइ करते समय थोड़ा सा फ्लेम स्लो कर देना है ताकि अंदर तक अच्छे से यह पक जाए और जबी बबल्स बहुत ही कम हो जाए तभी हम एड कर फ्लेम को बढ़ाएंगे और उपर का जो कवर है उसे अच्छे से क्रिस्प होने देंगे तो फ्रेंट्स यह बजिया का बैच जो है वो रेडी हो गया है प्राइब होके अच्छे से ओई अच्छे को निकल जाने देंगे और उसके बाद ही हम इसे सर्व करेंगे तो फ्रेंट्स रेडी हो गया है हमारे गर्मा गरम उपास के भजिया पराली भजिया बहुत ही टेस्टी एकदम ही क्रंची और मुह में पानी लाने वाले और वैसे ही टमी फिलर तो यह शिवरातरी जरूर बनाईएगा और जरूर खाईएगा और बताईए मुझे कैसे लगा आपको आपके एक्सपिरेंस शेर कीजिए मुझे कमेंट बॉक्स में थैंक यू